हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, जय हिंद। मैं हूं महेंद्र और आप देख रहे हैं MT 365। आज के वीडियो semester 1 के ऐसे विद्यार्थियों के लिए है जिनका IRC history है, अर्थात कि पहले का जो जी पेपर होता था वही अब IRC हो गया। अर्थात कि ये देख रहे हैं आप यहाँ पे IRC जो लिखा हुआ है, इसका फुल फॉर्म होता है इंट्रोडक्टरी रेगुलर कोर्स, है ना। तो जिन बच्चों का इंट्रोडक्टरी रेगुलर कोर्स history है उन बच्चों के लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मुझे लगता है कि history जिनका ऑनर्स होता है उसको छोड़ करके ज़्यादातर, आ, जो सोशल साइंस के स्टूडेंट्स होते हैं वो सब history अपना पेपर रखते ही हैं जीप के रूप में। तो वैसे कैंडिडेट्स या स्टूडेंट्स इस वीडियो को लास्ट तक देखें कि जब से ये 4 वर्षीय पाठ्यक्रम लागू हुआ है, 4 ईयर अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम, उसमें अब किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और उसका पैटर्न क्या होता है। तो अभी रिसेंटली विनोबा भावे यूनिवर्सिटी के ने जो एग्ज़ाम कंडक्ट की, semester 1 का एग्ज़ाम, उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी को बेस मान करके ये वीडियो मैंने बनाया है, तो इसको आप देख सकते हैं। तो आइए करके हम लोग देखते हैं इसमें क्या है। देखिए, सबसे पहली बात कि ऊपर का जो इंट्रोडक्शन होता था पहले भी क्वेश्चन पेपर में वही लिखा होता था, अब भी वही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे copyright reserve V F U V F Y U G, अर्थात कि यही हुआ है ना कि 4 ईयर अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम जो है वो है। और उसके बाद history है, IRC 1 है। यहाँ पे सेशन लिखा हुआ है 2022 से 26, टाइम है 3 घंटे, फुल मार्क्स 75। और आगे देखिए लिखा हुआ है candidates are required to give their answer in their own words as far as a practicable, अर्थात कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दें। नेक्स्ट इन, इन जो है वो निर्देश है the figures in the margin indicate full marks, अर्थात कि उपांत के अंक पूर्णांक के द्योतक हैं। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है या निर्देश है answer any 5 question in which question number 1 is compulsory, अर्थात कि किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दें जिनमें प्रश्न संख्या 1 अनिवार्य है, है ना। आप ये, ये वाला जो चीज़ है इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे देखें लिखा हुआ है कि किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दें जिनमें प्रश्न संख्या 1 अनिवार्य है। मात्र आपको 5 प्रश्नों के उत्तर देना है, लेकिन क्वेश्चन नंबर जो 1 है वो अनिवार्य होता है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर जो 1 है, क्वेश्चन नंबर 1 दो पार्ट में ये देख सकते हैं, ए सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो जो ये है, ये पहला क्वेश्चन तो अनिवार्य है ही है, है ना, ये तो नेसेसरी है, कंपलसरी है। अब बचा कितना, 4 क्वेश्चन। अब जो रेस्ट जितने क्वेश्चंस होंगे उसमें से मात्र आपको 4 क्वेश्चन के जवाब देने हैं।
तो जाइए देखते हैं कि क्वेश्चन क्या पूछा गया था इस बार, एक एक करके हम लोग देखते हैं। पहला में है answer very short answer type questions, है ना, कि अर्थात कि अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर दें। पहला क्वेश्चन है which book deals with the history of Kashmir, अर्थात कि कौन सी पुस्तक कश्मीर के इतिहास से संबंधित है। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि इसका आंसर जो है वो ये है राजतरंगिणी। कश्मीर के एक लेखक हुए थे कल्हन, जिन्होंने वहाँ की इतिहास पे एक पुस्तक लिखी थी राजतरंगिणी, अर्थात कि कल्हन की जो राजतरंगन तरंगनी है वो कश्मीर से इतिहास, कश्मीर के इतिहास से संबंधित है। और ऐसा माना जाता है कि भारत में सिलसिलेवार इतिहास लिखने का जो क्रम है वो इन्हीं किताब से शुरुआत मानी जाती है। यहाँ पे थोड़ा सा पहले से मैं अगर तुलना करूँ तो क्वेश्चन वही है। पहले क्या होता था कि आपको क्वेश्चन के ऑप्शंस दिए जाते थे, जैसे कौन सी पुस्तक कश्मीर के इतिहास से संबंधित है, चार ऑप्शंस तो आपको दे दिए गए हैं ना, चाहे वो कोई भी पुस्तक का नाम हो सकता है और उसमें से एक आपको सही करना है। तो अब क्या है, आप डायरेक्ट उसका आंसर लिखना है। तो सेम चीज़ है, बस थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया गया है। नेक्स्ट सवाल है the great bath of Harappan civilization is situated at, अर्थात कि हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार स्थित था कहाँ? तो हड़प्पा सभ्यता का जो विशाल स्नानागार है वो मोहनजोदड़ो में स्थित था, ये ध्यान रखें आप लोग, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है Vijay Stambh of Rana Kumbha's was situated in, है ना, अर्थात कि राणा कुंभा का विजय स्तंभ कहाँ स्थित है ना, वही पूछा गया है, मतलब आपको जवाब देना है इसका। तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन में मुझे इसका आंसर अभी ध्यान नहीं आ रहा है, मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूंगा जब इसका पूरा डिटेल से आप लोगों की तैयारी करवाऊँ तो वहाँ इसकी जिक्र करूँ और बता दूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the author of the book Hind Swaraj 1909, है ना, अर्थात कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे? तो हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक जो हैं वो महात्मा गांधी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who spokes at the stroke of midnight when the world sleeps India awake to life and freedom, अर्थात कि किसने कहा था जब आधी रात का घंटा बजेगा, जब दुनिया सोई होगी, भारत जीवन और स्वतंत्रता के साथ उठेगा। ये जो शब्द है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का है और 14 अगस्त की रात में जो है इन्होंने जब भाषण दिया था तो उसी के समय इन्होंने ये बोला था। नेक्स्ट अब सेक्शन क्वेश्चन ए का ही पार्ट बी जो है, सेक्शन बी है ना, कि write short notes on any five of the following, है ना, कि ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि write short notes any five on the following, अर्थात कि निम्नलिखित में से किन्हीं पांच पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखें। यहाँ पे ध्यान रखें कि पांच लिखना और पांच के दो दो मतलब जो है वो दो दो नंबर है, अर्थात कि टोटल दस नंबर के हैं, है ना।
पहले आप इसमें जितने भी दिया हुआ है, जैसे वैदिक साहित्य दिया हुआ है, नालंदा विद्यापीठ दिया हुआ है, दीन इलाही दिया हुआ है, राजा कृष्णदेव राय दिया हुआ है, है ना। और मैं आगे रानी लक्ष्मीबाई है, पूना पैक्ट उन्नीस सौ बत्तीस है, उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन है और बिरसा मुंडा है। तो इतने जो सारे ऑप्शंस हैं, टोटल कितने ऑप्शन हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। आठ में से आपको मात्र पाँच पे आपको टिप्पणी लिखना है। आप पाँच जो आपको उचित लगे वो आप उस पर लिख सकते हैं, जिसमें आप कंफर्टेबल हैं और ज़्यादा अच्छे से उसको उसका आंसर लिख सकते हैं, उन्हीं चीज़ों को सेलेक्ट करें। अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर टू से लेकर के लास्ट तक जितने भी क्वेश्चन हैं उसमें से आपको मात्र चार क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। चूँकि आपने पहले इंस्ट्रक्शन में पढ़ा है कि सिर्फ पाँच क्वेश्चन के जवाब देने हैं, जिसमें से पहला क्वेश्चन कंपलसरी है। तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरा से लेकर के लास्ट क्वेश्चन तक मैं मात्र चार क्वेश्चन के जवाब देने हैं। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है देखें आप लोग, throw light on the salient features of Vedic religion, अर्थात कि वैदिक धर्म की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालें, है ना। ये सेकंड नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पे एक चीज़ मैं थोड़ा सा ध्यान दिलाऊंगा, ये जो आप ये जो फिफ्टीन देख रहे हैं ये मार्क्स है कि इस क्वेश्चन का कितना मार्क्स है, ना। तो ये जो लॉन्ग क्वेश्चन है उस वो पंद्रह पंद्रह नंबर का है, इसको आप लोग ध्यान में रखें कि जो आप चार क्वेश्चन लिखेंगे वो पंद्रह पंद्रह नंबर का होगा, है ना। तो इसलिए यहाँ पे पंद्रह फिफ्टीन जो है इंडिकेट किया गया है, उसको ध्यान रखें कि ये मार्क्स है, टोटल मार्क्स। तो वही है कि वैदिक धर्म की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालें। नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the life and teachings of Gautam Buddha, अर्थात कि गौतम बुद्ध की जीवनी एवं शिक्षाओं का वर्णन करें, है ना। यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, गौतम बुद्ध इसको पढ़ें आप लोग, है ना। तो ये गौतम बुद्ध की जीवनी और उनकी शिक्षा क्या थी इसके बारे में आपको लिखना है। तो कोशिश ये करें ये जितने भी लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं उसका आंसर का प्रैक्टिस आप पहले से करें, ताकि एग्जामिनेशन हॉल में आपका क्वेश्चन ना बहुत अधिक लंबा हो और ना ही छोटा हो। पंद्रह मार्क्स के लिए जितना रिक्वायर होता है लगभग तीन, साढ़े तीन पेज, चार पेज, उतना आप कम से कम टू दी पॉइंट आंसर जरूर लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि evaluate the achievements of Samudragupta, अर्थात कि समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का मूल्यांकन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है describe the causes of disintegration of Delhi Sultanate, अर्थात कि दिल्ली सल्तनत के विघटन के कारणों का वर्णन करें।
छठा क्वेश्चन है, है ना, was Din Ilahi mountain of Akbar folly discuss, है ना, क्या दीन इलाही अकबर की मूर्खता का स्मारक था, विवेचना करें, है ना। तो अगर आपने अकबर की नीति के बारे में पढ़ा है, उनकी दीन इलाही के बारे में पढ़ा है, तो आप आसानी से इसको जो है डील कर सकते हैं और अपना निष्कर्ष इसमें लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, examine the nature of the revolt of 1857, do you agree that this was nationalist in nature. अर्थात कहने का मतलब ये है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की प्रकृति को, प्रकृति का परीक्षण करें और साथ ही साथ क्या आप सहमत हैं कि यह प्रकृति में राष्ट्रीय था, है ना। कहने का मतलब सिंपल सा है ना, ये पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन की का जो विद्रोह हुआ उसका नेचर कैसा था, उसकी प्रकृति क्या थी और उसकी प्रकृति को ध्यान में रखते हुए क्या आप यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। क्या इसको भारत का, भारत की स्वतंत्रता का प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन कहा जा सकता है, है ना। तो इस टाइप से अगर आप निष्कर्ष निकाल पा रहे हैं तो वही आपसे पूछा गया है कि क्या आप सहमत हैं कि यह प्रकृति में राष्ट्रीय था, है ना, या क्षेत्रीय था। तो आप जब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को पढ़ेंगे तो आपको आसानी से ये समझ में आ जाएगा कि ये राष्ट्रीय था या नहीं था, क्या यह भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था या नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, evaluate the role of Indian National Army in freedom movement of India, अर्थात कि भारत की स्वाधीनता संग्राम में आज़ाद हिंद फौज की भूमिका का मूल्यांकन करें। एंड लास्ट क्वेश्चन है, examine the circumstances that led to the partition of India, अर्थात कि उन परिस्थितियों का परीक्षण करें जिसने भारत के विभाजन की भूमिका निभाई। तो ये कुल मिलाकर के लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं वो नंबर टू से लेकर के नंबर नाइन तक हैं, है ना। अर्थात कि टोटल आठ क्वेश्चन हैं, आठ में से आपको चार क्वेश्चंस के जवाब देने हैं और नंबर वन क्वेश्चन जो है वो कंपलसरी है। तो ये अभी जो विनोबा भावे यूनिवर्सिटी के तहत एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था उसमें ये आईआरसी पेपर में, आईआरसी के हिस्ट्री पेपर में जो क्वेश्चन आया था उसी का हम लोग यहाँ पे दे, उसी को देख रहे थे। तो आप देख सकते हैं कि भले ही पाठ्यक्रम चार साल का हो या तीन साल का पहले था, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। क्वेश्चन का पैटर्न लगभग सेम है। क्वेश्चन पूछने का जो शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस पूछने का जो तरीका है वो वही का वही है, इसलिए बहुत ज़्यादा आप लोगों को परेशान नहीं होना है। पिछला जो पैटर्न था उसको अगर आप फॉलो करें तो आसानी से आपकी तैयारी हो सकती है और आप एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। हाँ, रही बात कि हर यूनिवर्सिटी का सिलेबस अलग-अलग होता है, तो अपने ही अपने यूनिवर्सिटी के सिलेबस को देखें और उस जो सिलेबस में जो टॉपिक है उसकी क्वेश्चंस को जो तैयार करना है वो इसी पैटर्न पे करना है। कोई अलग से नया पैटर्न क्वेश्चन का नहीं आएगा।
सेम पैटर्न होगा, आप उस पर फॉलो करें। और बस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर को लेकर के आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।